Let's improve English. झूठ बोलोगे तो क्या लोग तुम्हारी आरती उतारेंगे? लेट आओगे तो क्या मैं तुम्हारी आरती उतारूँगा? इन सेंटेंसेस को हम English में कैसे कह सकते हैं? इन सेंटेंसेस को हम English में कैसे कह सकते हैं? इसी तरह के कुछ confusing but useful Hindi sentences का English ट्रांसलेशन करना मैं आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। You are definitely going to improve your English. Let's look at the first one. झूठ बोलोगे तो क्या लोग तुम्हारी आरती उतारेंगे? Will people reward you if you lie to them? Will people reward you if you lie to them? तो फ्रेंड्स, इस तरीके से हम इस बात को एक्सप्रेस कर सकते हैं। क्या वो तुम्हें इनाम देंगे, आरती उतारेंगे if you lie to them? Late आओगे तो क्या मैं तुम्हारी आरती उतारूँगा? Will I reward you if you get late? Will I reward you if you get late? इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं, Will I reward you for getting late? Will I reward you for getting late? कोई ना कोई तो समाधान होगा, कोई ना कोई तो ज़रूर है इस सब के पीछे। There must be some solution or other. There must be some solution or other. कोई ना कोई तो ज़रूर है इस सब के पीछे। There is someone or other behind all this. There is someone or other behind all this. माफ़ी मांगने के नाम पे वो मेरे घर तक आ गया। पार्टी के नाम पे क्या आपने मेरा अपमान करने के लिए बुलाया है? इस चीज़ के नाम पे, उस चीज़ के नाम पे English में कैसे कहेंगे? He came straight to my house in the name of apologizing. He came straight to my house in the name of apologizing. Party के नाम पे क्या आपने मेरा अपमान करने के लिए बुलाया है? Have you invited me to insult me in the name of the party? Have you invited me to insult me in the name of the party? Party के नाम पे क्या मेरी इंसल्ट करने के लिए बुलाया है? वो तो शर्म के मारे वहाँ जाता ही नहीं है, उसे शर्म आती है। शर्म के मारे उसे बात नहीं कर पा रहा हूँ। शर्म के मारे कोई कुछ कर नहीं पा रहा है, उसे शर्म आ रही है। इसे कह सकते हैं He is embarrassed to go there. He is embarrassed to go there. शर्म के मारे उसे बात नहीं कर पा रहा हूँ। I am embarrassed to talk to him. I am embarrassed to talk to him. अब यहाँ बीच सड़क पे तमाशा मत बनाओ। तुम्हें इतना तमाशा नहीं बनाना चाहिए था। कैसे कहेंगे? Now don't make a scene in the middle of the road. Now don't make a ruckus in the middle of the road. You shouldn't have created a scene. You shouldn't have created a scene. तुम्हें यहाँ इतना तमाशा नहीं बनाना चाहिए था। इसको भी अभी आना था। इस कार को भी अभी खराब होना था। कई बार हम ऐसे परेशान होकर, फ्रस्ट्रेटेड होकर ऐसे कहते हैं ना, ऐसा भी अभी होना था, इसको भी अभी आना था। Why the hell was he supposed to come here now? Why the hell was he supposed to come? इसे भी इसी वक्त क्यों आना चाहिए था? क्यों आना था इसे भी अभी? Why the hell has he come here now? Why the hell has he come here now? ऐसे भी कह सकते हैं। Why the hell was this car supposed to break down now? Why the hell was this car supposed to break down now? Break down, खराब हो जाना। Supposed to. If something is supposed to happen, it is expected to happen or it has to happen. So why the hell was this car supposed to break down now?
आप एकदम टाइम पर पहुंचे हो, ना एक मिनट इधर ना एक मिनट उधर, ना इधर ना उधर। English में कैसे कह सकते हैं? You have reached on time, neither a minute earlier nor late, neither a minute earlier nor late. वो दुकानदार तो लोगों को ठगता है। That shopkeeper rips people off. That shopkeeper rips people off. Rip off इस फ्रेजल वर्ब का आप यूज़ कर सकते हैं ऐसा बताने के लिए कि कोई बहुत लूटने का काम करता है, ठगता है, यानी कि रीजनेबल प्राइस नहीं रखता है, ज़्यादा चार्ज करता है। वो बस तुमसे पैसे ऐंठना चाहता है। He just wants to rip you off. He just wants to rip you off. अब तेरा भांडा फूट चुका है। जैसे जब कोई पकड़ा गया है कुछ गलती करते हुए, यानी जैसे पुलिस ऑफिसर ऐसा कह सकते हैं कि अब तेरा भांडा फूट चुका है, अब तू गया। You are busted now, मतलब अब आपको अरेस्ट किया जाएगा। You are busted now, अब तुम पकड़े गए। You are done for now. You are done for now, अब तेरा भांडा फूट चुका है। That's it for this video. आशा करता हूँ कि आपने कुछ ना कुछ इस वीडियो से ज़रूर सीखा होगा। इसी तरह से अपनी English को इम्प्रूव करते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। सो फ्रेंड्स, बात करते हैं नेक्स्ट video lesson में। Till then take care and bye bye.